नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने एक बड़ा बयान दिया है। उन्होंने अपने बयान में यह कहा है कि वो देश भर में 5 नए हवाई अड्डों का लक्ष्य स्थापित करने जा रहे हैं और इसके साथ ही वो विभिन्न राज्यों पर एटीएफ पर वैट को लेकर बात भी करेंगे। क्या है पूरी खबर, आइए आपको बताते हैं। उत्तराखंड में देहरादून में एयरपोर्ट के विकास पर चार सौ सत्तावन करोड़ रुपए खर्च होने वाले हैं। इसके अलावा जेवर एयरपोर्ट 3000 करोड़ का प्रोजेक्ट होगा। साथ ही अगरतला हवाई अड्डे को भी बढ़ाया जाएगा। केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कहा है कि 100 दिन का हमने कई प्रोजेक्ट के लिए लक्ष्य रखा हुआ है। नागरिक उड्डयन मंत्री की प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा है कि 100 दिन की कार्य योजना को तैयार किया गया है। इस कार्य योजना में 4 नए हवाई अड्डों का विकास किया जाएगा। इसमें 255 करोड़ की लागत से एयरबस 321 के लिए कुशीनगर एयरपोर्ट का विकास किया जाएगा। इसके अलावा उत्तराखंड में देहरादून में एयरपोर्ट के विकास पर चार सौ सत्तावन करोड़ रुपए खर्च होने जाएंगे। इसके अलावा जेवर एयरपोर्ट 3000 करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट होगा। साथ ही अगरतला हवाई अड्डे को बढ़ाया जाएगा। उन्होंने कहा है कि पॉलिसी में परिवर्तन लाना जरूरी है। उड़ान योजना के तहत 5 नए हवाई अड्डे का लक्ष्य स्थापित किया गया है। 6 नए हेलीपोर्ट का लक्ष्य रखा गया है, जिसमें 100 दिन में हिमाचल प्रदेश में 4 हेलीपैड और उत्तराखंड में 2 हेलीपैड शुरू होंगे। इसके अलावा 5 नए रूट नवंबर तक शुरू होने जा रहे हैं। उन्होंने कहा है कि Cape Town convention bill leasing के नियम को आसान बनाया जाएगा। साथ ही राज्य सरकारों से तालमेल बनाना भी हमारा मुख्य उद्देश्य है। हवाई अड्डों के लिए जमीन पर बात हुई है। 29 राज्यों के मुख्यमंत्रियों से इस मामले पर बात हो रही है। उन्होंने कहा है कि एयर टरबाइन फ्लू पर जो वैट लगता है, एयर टरबाइन फ्लू, इसके लिए वैट के लिए 22 राज्यों से इस मामले पर बात करेंगे। उन्होंने कहा है कि ईजीसीए के द्वारा हर व्यक्ति को परमिशन मिल जाए, इसलिए इसके अंतर्गत ईजीसीए प्लेटफॉर्म में आ चुकी है। कुल दो सौ अंठावन सर्विसेज है जो इससे कनेक्टेड है। वहीं बीकेस ऑनलाइन सिस्टम आने वाला है, 31 अक्टूबर तक आ जाएगा। ईबीकेस भी हो जाएगा। डीजीआर के तहत नई तकनीक के आधार पर फेशियल रिकॉग्नाइजेशन किया जाएगा। यात्रियों को फेस डिटेक्शन सिस्टम से गुजरना होगा। उन्होंने कहा कि भारत में अब प्लेन की सर्विस हो सकेगी, इसके लिए तैयारी की जा रही है। 8 एयरपोर्ट में निवेश को बढ़ाने की कोशिश है ताकि वहां पर सर्विसेज के ऑप्शन दिए जा सके। इसमें 30 साल का अलॉटमेंट होगा ताकि बेहतर समय पर स्टेक होल्डर्स मिल सके। ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कहा है कि फ्लाइट एफटीओ को बढ़ाने का फैसला लिया गया है, जिसमें आठ और एफटीओ तैयार किए जाने का फैसला लिया गया है। एयर सेवा पोर्टल 2.0 में तय किया गया है कि यात्री भी अपनी शिकायत या निवारण की जानकारी दे सकेगा कि उसकी परेशानी दूर हुई या नहीं। आपको बता दें कि केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया कई तैयारियों में जुट गए हैं। वो पूरे देश भर में अलग-अलग हिस्सों में पांच हवाई अड्डों को स्थापित करने का लक्ष्य बना चुके हैं। साथ ही साथ उन्होंने उनतीस राज्य के मुख्यमंत्रियों से इस बाबत बात भी की है और हवाई अड्डे को लेकर जमीन की मांग भी उन्होंने रखी है। साथ ही साथ उन्होंने फेस डिटेक्शन सिस्टम को लाने की बात भी कही है और कहा है कि यात्रियों को फेस डिटेक्शन सिस्टम से अब गुजरना पड़ेगा। साथ ही कई नए बदलाव किए जाएंगे और कई नई तकनीकियों को भी शामिल किया जाएगा। अभी के लिए बस इतना ही। अन्य कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ जुड़े रहे News4Nation में। नमस्कार।